Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आप और हम सब इस बात को जानते हैं कि अगर इंडिया अब्रॉड में mbbs में admission लेना है तो इसके लिए नीट की एग्जाम देनी होगी और एनटीए द्वारा नीट का एग्जाम कंडक्ट करवाया जाता है। उसके बाद में एमसीसी की counselling 15% all india quota के लिए होती है और स्टेट अपना स्टेट में admission के लिए mbbs, bds या अदर course में admission के लिए अपना registration करवाता है। कुछ स्टेट ऐसे हैं जो नीट का फॉर्म, नीट का application form फिल होने से पहले ही अपना registration करवा लेते हैं mbbs, bds के लिए। एग्जाम्पल के तौर पर केरला स्टेट में भी पहले ही admission, sorry, application form fill करवा लिए जाते हैं और आईपीयू के भी पहले ही application form फिल हो जाते हैं। इस बार कर्नाटका ने भी ये नोटिफिकेशन निकाल दिया है कि कर्नाटका के application form भी नीट के लिए पहले ही फिल किए जाएँगे और इसकी जो लास्ट डेट है कर्नाटका की वो टेंथ ऑफ फरवरी 24 रखी गई है। तो जिन कैंडिडेट्स ने कर्नाटका स्टेट में mbbs, bds और अदर कोर्सेज में admission लेना है उनको ये फॉर्म फिल करना जरूरी है और उनको अभी ये फॉर्म फिल करना पड़ेगा। बाद में कर्नाटका स्टेट ने ऐसा नोटिफिकेशन दे दिया है कि बाद में ये फॉर्म ओपन नहीं होंगे, दोबारा मौका नहीं मिलेगा, ऐसा नोटिफिकेशन कर्नाटका स्टेट ने दे दिया है। हालाँकि जो इनके पहले application form फिल करवाए जाते हैं तो इनका सीईटी का एग्जाम होता है, उनके साथ ही ये application form फिल करवा लेते हैं। तो कर्नाटका स्टेट का सीईटी का अभी registration चल रहा है और उसके साथ ही आपको mbbs, bds admission के लिए registration करना पड़ेगा। हम सब इस बात को जानते हैं कि कर्नाटका एक ओपन स्टेट है और इसमें private medical college की 15% seat के लिए अदर स्टेट कैंडिडेट भी admission ले सकते हैं। तो जिन कैंडिडेट्स को कर्नाटका स्टेट में 15% private कॉलेज में admission लेना है 15% सीट्स के लिए, तो उनको registration अभी करना अनिवार्य है। और जो कर्नाटका स्टेट के डोमिसाइल कैंडिडेट हैं जिनको government medical college या डेंटल कॉलेज में admission लेना है, उनको भी ये registration अभी करना जरूरी है। तो आइए हम देख लेते हैं, एक बार नोटिफिकेशन भी देख लेते हैं और इसके बाद में कर्नाटका स्टेट का mbbs, bds और अदर कोर्सेज के लिए शेड्यूल भी देख लेते हैं application form के लिए। तो ये कर्नाटका स्टेट का नोटिफिकेशन है, इनके सीईटी के फॉर्म अभी स्टार्ट हो चुके हैं और इनमें एक लाइन यहाँ कंपलसरी लिख दी गई है जो आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर कंपलसरी लिखा हुआ है application form जो कॉमन अलॉटमेंट होगा प्रोफेशनल course के लिए application form, ये आपको medical और डेंटल के लिए भी, इनमें बाकी सारे कोर्सेज का नाम दिया गया है, लेकिन medical और डेंटल कोर्सेज के लिए भी ये application form आपको सीईटी 24 का registration अभी करना होगा। इसमें क्लियर लिखा हुआ है, इसमें medical और डेंटल दोनों लिखे हुए हैं और इसमें यह भी लिखा गया है कि ये बाद में अनेबल नहीं किए जाएँगे, ये पोर्टल बाद में अनेबल नहीं किया जाएगा। बाद में जब NEET 24 का रिजल्ट अनाउंस हो जाएगा उसके बाद में जिन कैंडिडेट ने अभी registration किया है, जिन कैंडिडेट ने अभी registration किया है तो केईए उनको इंटरफेस देगा उनके नीट स्कोर और रोल नंबर अपडेट करने के लिए। तो ये क्लियर हो चुका है कि आपको कर्नाटका स्टेट में अगर admission लेना है, अगर वहां के आप डोमिसाइल कैंडिडेट हैं, वहां के government medical college डेंटल में admission लेना है तो अभी registration करना पड़ेगा। अगर आप अदर स्टेट कैंडिडेट हैं तो भी आपको अभी registration करना पड़ेगा अगर वहां के private medical college में admission लेना चाहते हैं तो। सेंट जॉन ने भी ऐसा नोटिफिकेशन दे दिया है, जो कैंडिडेट सेंट जॉन में भी admission लेना चाहते हैं वो कैंडिडेट को भी अभी registration करना अनिवार्य है। तो ये तो क्लियर हो गया है कि कर्नाटका स्टेट के registration स्टार्ट हो चुके हैं mbbs bds admission के लिए, ये मैंने बता दिया है। और ये नीट के application form से पहले भी स्टार्ट हो गए हैं और ये इसलिए स्टार्ट हुए हैं कि वहां का सीईटी का प्रोग्राम आ चुका है, वहां के अदर कोर्सेज के लिए एग्जाम हो रहे हैं, तो medical के लिए भी, medical और डेंटल के लिए भी वो अभी से registration करवा रहे हैं। तो आइए अब देखते हैं इनका शेड्यूल, एक बार हम देख लेते हैं यहाँ पर क्या शेड्यूल है कर्नाटका स्टेट का। तो इनके जो registration के लिए registration फॉर्म है, application form है, ऑनलाइन फिल करना होगा सीईटी 24 के लिए। ये टेंथ ऑफ जनवरी 24 से स्टार्ट हो चुके हैं और last date online application form fill करने की टेंथ ऑफ फरवरी 24 दोपहर 12 बजे तक है, यानी कि ग्यारह बज के उनसठ मिनट दोपहर 10 फरवरी तक आप ये registration कर सकते हैं, टेंथ फरवरी तक। इसके बाद में application form की fees जो है वो ऑनलाइन आपको डिपॉजिट करनी पड़ेगी फोर्टीन्थ फरवरी 24 को। आपको पता है इसकी जो fees है वो टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज है। तो जिन कैंडिडेट्स को कर्नाटका स्टेट में admission लेना है ये क्लियर है, अभी registration करना है टेंथ ऑफ फरवरी 24 से पहले और fees डिपॉजिट करनी है फोर्टीन्थ फरवरी 24 से पहले। आपको registration कैसे करना है एक बार सेंट जॉन का वो नोटिस देख लेते हैं हम, उसके बाद में registration की बात करेंगे। तो सेंट जॉन ने भी अपने वेबसाइट पर नोटिफिकेशन दे दिया है इसका, mbbs admission 24-25 यहां लिखा है, इस लिंक पर आप क्लिक करेंगे। नोटिफिकेशन इन्होंने क्लियर दिया है कि कर्नाटका एग्जामिनेशन अथॉरिटी के के नोटिफिकेशन सो एंड सो 9 जनवरी 24 के अकॉर्डिंग जो भी कैंडिडेट सेंट जॉन में admission लेना चाहता है उनको केईए की वेबसाइट पर registration करना होगा, ऐसा सेंट जॉन ने भी नोटिफिकेशन दे दिया है। तो कर्नाटका स्टेट में admission के लिए आपको registration करना है। अब registration कैसे करना है, इसकी वेबसाइट कौन सी है, तो इसकी वेबसाइट C T online dot Karnataka dot G O V dot in है। इस पर आप जैसे ही विजिट करेंगे, यहाँ पर admission के सेक्शन में जाएंगे तो यहाँ पर C T twenty four लिखा आएगा, उस पर क्लिक करेंगे तो ये लिंक आपको ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएगा, C T online dot Karnataka dot G O V dot in oblique K A oblique U G C T twenty four आ जाएगा यहाँ पर। तो इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर एक वीडियो दिया गया है, उस वीडियो के थ्रू आप देख के application form कैसे फिल करना है उसको आप वीडियो देख करके application form फिल कर सकते हैं या साइबर कैफे से इसको फिल करवा सकते हैं। अब इसमें ऑनलाइन application form फिल करने के लिए ये यहाँ पर लिंक दिया गया है, C T twenty four online application cum verification module link tenth January twenty four. इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर तो इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। आपको यहाँ proceed to registration for new user पर करना है। अगर आपने registration कर दिया है न्यू यूजर के लिए तब आप लॉगिन के लिए यहाँ रजिस्टर्ड यूजर के लिए इस लिंक पर क्लिक कर सकते हैं। फर्स्ट में आपको proceed to registration for new user पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे आगे आपसे पूछा जाएगा कि क्या आप कर्नाटका government से S S L C complete किया है अपने K S E A B से, अगर किया है तो यस कर दें, अदरवाइज अदर स्टेट कैंडिडेट यहाँ पर नो कर दें। तो इस प्रकार से नो करने के बाद आगे नेक्स्ट करके आगे पूरी डिटेल फिल करके ये फॉर्म आपको कंप्लीट करना है। फॉर्म कंप्लीट करने के बाद में ये fees पे करनी है और fees पे करने के बाद में आपको जब नीट का रिजल्ट आ जाएगा, यानी कि नीट का फॉर्म फिल करना है, नीट का एग्जाम देना है और नीट का जब रिजल्ट आ जाएगा तो कर्नाटका द्वारा एक लिंक दिया जाएगा कि ये द्वारा स्कोर अपडेट करने के लिए और रोल नंबर अपडेट करने के लिए उस लिंक पर आपको स्कोर भी अपडेट करना है और रोल नंबर अपडेट करना है। तो इस प्रकार से आप कर्नाटका स्टेट में admission ले सकते हैं mbbs और bds के लिए। ये एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है सभी कैंडिडेट के लिए जो कर्नाटका स्टेट में admission लेना चाहते हैं, जो ये सोच रहे हैं कि मेरा स्कोर इस बार नहीं आएगा, government कॉलेज के लिए स्कोर कम रहेगा, मैं कर्नाटका स्टेट में भी admission ले सकता हूं, केरला स्टेट में भी admission ले सकता हूं, तो आपको ये फॉर्म फिल जरूर करना चाहिए क्योंकि बाद में इसका जो मौका है वो नहीं मिलेगा आपको। ये जानकारी थी कर्नाटका स्टेट के admission फॉर्म के लिए, application form के लिए जो mbbs bds के लिए एडवांस में फिल किए जा रहे हैं। नीट का application form फिल करने से पहले ही ये application form फिल करने हैं टेंथ ऑफ फरवरी 24 तक। तो ये जानकारी थी कर्नाटका स्टेट के फॉर्म के बारे में। मिलेंगे नई अपडेट्स के बारे में, अलग स्टेट्स के registration के बारे में जैसे स्टार्ट होंगे आपको बताया जाएगा। नीट के application form स्टार्ट होंगे तब बताया जाएगा। आप हमारे चैनल से टच में रहें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अवश्य प्रेस करें, ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करके रखें ताकि जैसे ही हम वीडियो डालें आप तक मिल सके। तो मिलेंगे नई जानकारी के साथ में नए वीडियो में, तब तक मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।